भाजपा नेत्री ने जताई विजयपुर विधानसभा से चुनाव लड़ने की इच्छा। सुनिए क्या बोली पूर्व कराहल जनपद पंचायत सदस्य मेकुडी पटेलिया। खबर कराहल से है, जहां आज बीजेपी महिला मोर्चा की जिला उपाध्यक्ष मेकुडी पटेलिया ने बताया कि इस बार सभी समाज से आग्रह करने पर वो स्वयं विधायक का चुनाव लड़ने की सोच रही है और यदि भाजपा ने टिकट नहीं मिलता है तो निर्दलीय चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है और परिणाम उपरांत भाजपा पार्टी का ही समर्थन करने की बात कही है। उन्होंने तमाम भाजपा के विकास कार्य गिनाते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जमकर तारीफ की और कांग्रेस ने जो 50 साल में नहीं किया वो भाजपा ने 18 साल में कर दिखाया। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार ने हर वर्ग के लोगों का विकास किया है। मैं खुद अनुसूचित जनजाति से आती हूँ। हमारे टेक हमारे लिए शिवराज भैया ने बहुत सुविधाएं उपलब्ध कराई है। 2023 में भी उन्होंने भाजपा की पूर्ण बहुमत की सरकार बनने की बात कही है।
आज हमारे साथ जुड़ी हैं हमारे कराहल ब्लॉक की मेकुडी पटेलिया जी, जो कि भाजपा नेत्री हैं, भाजपा महिला मोर्चा की जिला उपाध्यक्ष हैं, पूर्व में जनपद पंचायत जनपद सदस्य रह चुकी हैं। जी आपका बहुत बहुत स्वागत है मेकुडी जी।
कराल की।
विक्की भैया आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। मेरा मतलब ये टीवी चैनल में आपको बोलने का मौका दिया मेरे को।
जी आपके बारे में कुछ कयास लगाए जा रहे हैं इस बार राजनीति को लेकर कि आप विधायक लड़ने की इच्छा रख रही हैं, क्या मामला है, ये बात सही है क्या?
हाँ, वो क्या है कि मेरे मन में ऐसा हो रहा है कि मैं विधायक के चुनाव लड़ूं और मैं जनता का विकास करवाऊं।
जनता के विकास की बात आप कर रही हैं, आप राजनीति में कितने वर्षों से कार्य कर रही हैं?
चौदह साल हो गए।
चौदह साल से आप बीजेपी में ही कार्य कर रही हैं।
हाँ,
आपने अभी विकास की बात की, चौदह साल से आप विकास की बात विकास की बातें सरकार भी करती आ रही है कि काफ़ी विकास हुए हैं। कौन सी ऐसी बातें हैं आपके क्षेत्र में जो आपको लगता है कि उनमें विकास नहीं हुआ है?
क्योंकि मतलब छोटी छोटी समस्या है, पानी की समस्या है, नल जल की योजना की समस्या है, तमाम मतलब हॉस्पिटल की समस्या है और शिक्षा की समस्या है, मतलब छोटी छोटी समस्या है वो पूरी नहीं हो रही, तो इसलिए मैं जनता के बीच में आके मैं मतलब विधायक की चुनाव लड़ने के लिए जा के लोग ये बोल रहे कि मेकुडी दीदी आप बहुत अच्छा काम करती है और वो बहुत बोलती हो बढ़िया, और उनके तुम चुनाव लड़ो, इसलिए मेरे को पूरे सहयोग कर रहे हैं और पूरे समाज मेरे से बोल रहे हैं।
आप विकास की बातें कर रही हैं, आप चौदह साल से ये जो समस्याएं क्षेत्र में हैं इनको भाजपा पार्टी से आप इनका विकास नहीं करा पाई?
क्या है कि अभी छोटे छोटे समस्या है वो पूरे नहीं कर पाए, और क्या है कि जनपद सदस्य में मैं सात साल रह चुकी कोरोना काल में, बाकी ने इतना हमारे फंड नहीं आता है।
आपने कोरोना काल में जनपद सदस्य का दायित्व निभाया है, कोरोना काल की कुछ ऐसी बातें जो हमें बताना चाहें आप?
ग्रामीण क्षेत्र में क्या है कि मैंने घर घर जाके वैक्सीन और सब मतलब दीदियों को भी समझाया, वैक्सीन लगवाना, और कोरोना काल में हम घर से मतलब बाहर निकले, क्योंकि हमारी जनता को और कोई को परेशान मास्क लगाओ, वो कोई को परेशानी नहीं आए, इसलिए हम पूरे मतलब सहयोग किया है।
आप काफ़ी समय से जनपद सदस्य भी रहीं, भाजपा में भी काफ़ी समय से कार्यरत हैं, अभी भी आप भाजपा का ही प्रतिनिधित्व करती हैं। भाजपा सरकार है ही madhya pradesh में, बीजेपी से ही यहाँ विधायक हैं, तो क्या विधायक ने आपकी इन कामों में मदद नहीं की, विकास कार्यों में?
क्या है कि हम दो चार बार बोल चुके हैं, कई बार बोल चुके, बाकी ने उन्हें क्योंकि ध्यान नहीं दिया, छोटे छोटे काम में वो ध्यान नहीं देता है, तो इस वजह से हम मतलब मैं हमारे पूरे हमारे जनता ने बोल दिया, तो इसलिए मैं खुद मैदान पे उतरने के लिए चाह रही कि मान लो कि मैं विधायक की टिकट मांगूं और विधायक का चुनाव लड़ूं, तो मेरे को मैं काम करने के रुचि है और जनता की सेवा करने के लिए इसलिए मैं लड़ना चाहती हूँ।
आप ब-, वो बता रही हैं हमें कि आप चुनाव लड़ना चाहती हैं विधायक का, और जनता आपके साथ है और सब समाज के लोग आपसे कह रहे हैं कि आप चुनाव लड़ें। अभी आप जिला पंचायत का भी तो आपने चुनाव लड़ा था, तो आप जिला पंचायत के चुनाव में आप कैसे नहीं निकल पाई फिर, जब जनता का इतना सहयोग था तो?
इसमें क्या था कि पहले हमारे पांचवें वार्ड थे, वो इसमें भी मैंने फॉर्म डाला था, मेरे को दो पत्ती सीन मिला था। बाकी ने फिर बाद में क्या हुआ कि चेंज हो गया था, तो हमारे को दसवें वार्ड में निकाल दिया। तो इसमें मेरा क्या है कि थोड़ा मतलब जान पहचान नहीं थी, लोगों से मिली तो वो मेरे को थोड़ा मतलब पहचान नहीं रहते, तो इसलिए मैं चुनाव थोड़ा बहुत मैं, मैं हार गई हूँ।
कि आप भाजपा से भाजपा नेत्री हैं, मान लीजिए कि आपको भाजपा ने टिकट नहीं दिया इस बार विधायक का, तो क्या आप भाजपा से बगावत करके निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी?
हाँ, उनका बगैर इनको तो हटके तो मैं नहीं करूँगी, बाकी ने पार्टी तो नहीं छोड़ूँगी, बाकी ने मैं निर्दलीय लड़ूँगी और अगर मैं जनता ने चाहा तो मैं जीत जाऊँगी, तो वो उनका पार्टी का उनका पूरे समर्थन करूँगी मैं।
आप ये बताइए, भाजपा सरकार है, काफ़ी अच्छे कार्य करती हैं, आप एक महिला मोर्चा की कमान संभालती हैं जिले में, महिला महिलाओं के लिए उनने ऐसी क्या-क्या योजनाएं चलाई हैं, आप हमें कुछ योजनाएं गिना सकती हैं?
उनकी तो हमारे शिवराज सिंह भैया ने तो बहुत योजना चला सकी, मैं मतलब क्या है कि गिना भी नहीं सकती हूँ, इतनी योजना है कि मान लो कि हमारी लाडली बहना है और नारी शक्ति इसमें काम कर रहे हैं हमारी दीदियाँ बहुत सारी, और स्व सहायता समूह में हमारी दीदियाँ बहुत जुड़ी है, इसमें कार्य कर रही है। तो वो मतलब क्या है कि कोई भी अगर मतलब बड़े बड़े प्रोग्राम होते हैं तो हमारी दीदियाँ एक ड्रेस में आती है और उनके टीवी चैनल में भी ये आ रही कि हमारे मतलब अपने स्व सहायता समूह की दीदियाँ अच्छी काम कर रही है और उनका रोजगार भी मिल रहे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं। बिना ब्याज के हमारे को दीदी को पैसा मिल रहा और हमारे प्रधानमंत्री जी भी आए थे, जब हमारे पूरे मतलब पुरुष पीछे बैठे थे और महिला आगे बैठी थी, कितने हमारे मतलब हमारे भैया कितने वो एहसान मान रहे हैं हमारी दीदियों के लिए और कितना आगे वो काम करने के लिए और महिला के लिए आगे वो करने के लिए चाह रहे हैं।
आपने अभी स्कीम गिनाई थी लाडली बहना योजना। विपक्ष जो है वो आरोप लगाता है कि लाडली बहना योजना में सभी महिलाओं को पैसे नहीं दिए जा रहे हैं, तमाम सारे कानून बना दिए हैं तो उन कानूनों में खरे नहीं उतर रही हैं महिलाएँ, तो उन्हें पैसे नहीं मिल पा रहे हैं, बैंकों के चक्कर काट रही हैं। क्या ये बात सही है?
इसमें क्या है कि थोड़ा मतलब कमियाँ भी आ जाती है, उनका आधार कार्ड में कुछ कमी है, कोई मोबाइल मतलब नंबर फिट नहीं किया है और के वाई सी है उनका, तो वो उनका क्या है कि हमारा वो कराल है बैंक है मतलब छोटा गाँव गाँव है तो इसमें तहसील छोटी है तो उनका थोड़े थोड़ी मतलब कमियाँ तो यह होती है, बाकी ने वो पूर्ति जल्दी मतलब हो जाएगी।
जिले में एक कलेक्टर हुआ करते थे 2016-17 में पन्नालाल सोलंकी जी। आपके क्षेत्र के विकास के लिए उन्होंने बहुत सारे कार्य किए। लोग ये बताते हैं कि उनका ट्रांसफ़र हो गया था तो आपके अथाह प्रयास से उनको वापस श्योपुर जिले की कमान दी गई, सरकार ने अपना आदेश वापस ले लिया था। बहुत लोकप्रिय हुए थे। उन्होंने भी एक चुनाव लड़ा था 2018 में कराल विजयपुर से, जीत नहीं पाए, जीत तो दूर की बात है, बहुत कम वोट हासिल कर पाए। क्या हुआ था ऐसा?
उनमें क्या हुआ कि मान लो कि हमारे बीजेपी सरकार अगर टिकट उनको दे देती तो वो तो फिर बहुत वोट से वो जीतता। बाकी ने वो क्या है कि निर्दलीय लड़ाए तो हमारे बीजेपी पार्टी ने पूरे ने मतलब क्या है कि अगर उनको जिताते तो हमारी बीजेपी पार्टी हार जाती, इसलिए उनको मतलब हमारी पार्टी वाले को सीताराम आदिवासी को वो उनको ही जिताया।
अच्छा, आपने विधायक जी को जिताया, तो विधायक जी ने आपके लिए क्या कार्य किए?
उनको वह अभी हम जिताए, बाकी ने उन्हें थोड़ा मतलब हमारे जनता के लिए मुख्य कम मतलब सुना है उन्हें, क्योंकि हमारी बात नहीं सुनी उन्हें।
को टिकट नहीं मिलता या निर्दलीय जैसे भी जनता के आशीर्वाद से आप विधायक बन जाती हैं विजयपुर विधानसभा से, तो आपकी क्या कार्य ऐसे हैं जो आप कराल में प्रथम वो कार्य करना चाहेंगे?
क्या है कि हमारे कराल में वो छोटी मोटी कमियाँ हैं वो भी पूरी करूँगी मैं, नगर पंचायत भी बनाऊँगी मैं यहाँ पे, और मतलब अपने छोटे छोटे हॉस्टल हॉस्पिटल है उनका भी मैं काम करूँगी गांव गांव और गांव गांव में जंगल रस मतलब जंगल है, इसमें मतलब हमारा गांव बस रहा है, इसमें मैं रोड की समस्या दूर करूँगी। और जो भी मतलब ये हमारे ये अगर मान लो विधायक ये बाकी ने जाते हैं तो वो हमारे शिवराज सिंह चौहान को नहीं बताते, तो इस वजह से हमारा ये अधूरा काम छूट जाता है। तो विधानसभा में जाके और अगर मैं विधायक बन जाऊं तो उनके लिए मैं जाके और उनको शिवराज भैया को मैं बताऊंगी और विधानसभा में, और हमारे महिला के लिए तो भैया राजी है और सब काम करते हैं, तो उनके बात हमारे शिवराज भैया भी बात मानेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं मानेंगे। बाकी ने पूरी पूरी मैं कोशिश पूरी पूरी करूँगी, उनको जाके बोलूँगी।
आप नगर पंचायत बनाने की कराल को बात कर रही हैं विधायक बनने के बाद, ये घोषणा 18-19 साल से अधूरी है, अगर आपको जानकारी हो तो। जब शिवराज सिंह चौहान जी इसको नगर पंचायत नहीं बनाए तो आप विधायक बनने के बाद इसे नगर पंचायत कैसे बना देंगे?
क्या है कि विधानसभा में ये विधायक जी जाते हैं, बाकी ने वो बताते नहीं, तो वो शिवराज भैया को तो पता नहीं चलता कि गाँव में क्या है, छोटे छोटे गाँव में क्या है क्या नहीं है, उनको पता नहीं चलता है। इस वजह से वो काम कार्य मतलब छूट जाते हैं। और मैं मुद्दा उठाऊँगी और बताऊँगी और नगर पंचायत में बनाऊँगी।
ये बताइए कि स्थानीय प्रशासन कैसा कार्य कर रहा है इस बीजेपी सरकार में?
इसमें क्या है कि हमारे ग्रामीण को ज़्यादा परेशानी आती है आधार कार्ड के लिए। हमारी स्थायी जाति है, स्थायी जाति भी बहुत सारे लोगों की नहीं बनी है, इसमें परेशानी आती है आधार कार्ड के लिए। और राशन कार्ड हो, बीपीएल में जोड़ने के लिए भी बहुत परेशानी आ रही है। अभी नया नया लड़का है तो उनका भी एकदम से मतलब उनकी आईडी भी अलग नहीं होती है, तो आधार कार्ड बनाने के लिए यहाँ पे बहुत दूर दूर से आते हैं। तो उनका क्या बोलते थे यहाँ के कर्मचारी के मतलब श्योपुर जाओ, श्योपुर से वो आते हैं, किराया भाड़ा लगता है। तो क्या है कि उनका अगर मतलब हाँ जनता का काम नहीं हो रहा है, वैसे तो आ, का सरकार ने काम बहुत खोल रखा है, बाकी नहीं यहाँ पे कर्मचारी ध्यान नहीं दे रहे हैं।
सरकार आपकी है, कर्मचारी ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो उन कर्मचारियों को क्यों नहीं कसा जा रहा है?
क्योंकि हमारे पास ये इतना पद नहीं है तो नहीं, अगर मतलब मेरे को पद मिल गया और जनता ने चाह लिया तो मेरे को चुन लिया तो उनका तो फिर कमर काट दूँगी मैं, क्योंकि मैं काम करवा के रहूँ।
मुख्यमंत्री हैं, बहुत अच्छी सरकार चलाते हैं। 2023 में चुनाव अब होने वाले हैं, लोग बता रहे हैं कि उनको चुनाव का चेहरा नहीं बना रहे हैं। अब की बार वो ये नहीं बता रहे हैं कि ये मुख्यमंत्री रहेंगे या नहीं रहेंगे। क्या कहती हो इस बात?
इसमें क्या है कि मान लो कि हमारी बहुत बड़ी ये भाजपा पार्टी है, बहुत बड़े मतलब पार्टी है कि यहाँ मतलब पूरे madhya pradesh में गिने तो वो गिननी जाती है, भोपाल तक दिल्ली तक, मतलब बहुत बड़ी पार्टी है। तो इसमें क्या है कि चेहरा की कोई अनुभव नहीं है कि मान लो कि हमारे जो भी बड़ी पार्टी है, जो भी हमारे मतलब संगठन और वो भी कर बोल सकते हैं और वो निर्णय ले सकते हैं, वो भी बाकी ने हमारी बीजेपी सरकार मतलब कोई भी हमारे चाहेगी वही सरकार बनेगी। वो भी जो भी हमारा मुख्यमंत्री जी बनेगा वो अच्छा काम करेंगे। अगर हमारे बीजेपी सरकार पार्टी है तो वो भी अगर वापस शिवराज सिंह चौहान हमारा भैया है उनको वापस लाएँगे तो वो भी अवश्य काम करेंगे। और दूसरा रहेंगे वो मुख्यमंत्री जी, वो भी हमारे बीजेपी सरकार का अच्छा काम करेंगे।
कांग्रेस सरकार कुछ स्कीम लाई है, नारी सम्मान योजना के फॉर्म भरवाए जा रहे हैं, कह रहे हैं कि उन्हें पंद्रह सौ रुपये देंगे, गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये में देंगे, बेरोजगारी भत्ता देंगे। क्या लगता है ये बातें से क्या सरकार बन जाएगी?
वो तो क्या है कि एक सपना में सोच रहे हैं कि हमारी सरकार बनेगी और हम ये करेंगे, फलाना करेंगे, ढिकाना करेंगे, कुछ नहीं कर पाएगी। वो क्या है कि पहले कमलनाथ था, वो पंद्रह महीना रह चुके, बाकी ने उनके कुछ नहीं कर पाए। और हमारी योजना जितने भी हमारे शिवराज सिंह चौहान ने योजना खोली थी वो पूरी बंद कर दी थी, तो अब क्या करेंगे? अब तो फिर भी मतलब वो तो झूठा बयान कर रही वो और वायदा भी झूठा कर रहे हैं। वो पहले वायदा वो पूरा नहीं निभाया तो अब क्या निभाएगी वो भी? पचास साल से वो कांग्रेस सरकार रही, जब उन्हें नहीं करके जनता के बीच में वो काम नहीं किया ना तो उनको कोई को कोई पहचानते नहीं, अब क्या करके दिखाएगी वो?
आप तो देख ही रही होंगी कि रोज भाजपा के नेता और विधायक पार्टी छोड़कर जा रहे हैं बीजेपी को। क्या कहती हो ऐसे नेता और विधायकों के बारे में?
उनका क्या है कि एक वो सोचते हैं कि हमारे को टिकट मिल जाए तो हम चुनाव लड़े, बाकी ने देते थे एक को टिकट देते, बाकी ने उनको वो लालच है कि हमारे कांग्रेस में हम चले जाएंगे तो वो टिकट दे देंगे, ऐसे के ऐसे मतलब ये लालची लोग जाते हैं और जनता के बीच में वो कुछ काम नहीं कर पाते, क्योंकि मतलब उनके लालच दिल में भरी है कि हमारे उधर जाएंगे तो उधर हमको मिल जाएंगे। और कुछ हमारे मान लो कि हमारी बीजेपी सरकार है तो हम, मैं हूँ अभी बीजेपी कार्यकर्ता, मैं छोटी हूँ, ज़्यादा मतलब बड़ी नहीं हूँ कार्यकर्ता। जब भी हम हमारे को बहुत सारे बोल रहे हैं कांग्रेस वाले कि तुम आ जाओ और तुम्हारे को बड़ा हम नेता बनाएंगे और ऐसे देंगे। मैंने बोल दिया मैं कभी भी मैं अगर मैं निर्दलीय लड़ूंगी जब भी हमारे बीजेपी सरकार की सपोर्ट करूंगी, और अगर उनको मैं बीजेपी नेता से ये बोलने मैं बोल रही, मान लो कि कोई भी नेता अगर वो जाते हैं तो काहे के लिए जाते हैं वो, मतलब निर्दलीय भी लड़ सकते हैं अपने बीजेपी के मतलब बीच में वो आ, मतलब निर्दलीय लड़ लो, बाकी ने दूसरी पार्टी में जा रहे हैं तो वो तो शौक के लिए जा रहे हैं। वो
आपने काफ़ी सारे सवालों के जवाब दिए हैं। आपसे एक अंतिम सवाल हमारा पूछते हैं हम। ये बताइए कि भाजपा की सरकार इस बार बनने जा रही है दोबारा से madhya pradesh में?
हमारी बीजेपी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है और हमारी बीजेपी हमारी बीजेपी सरकार डेढ़ सौ मतलब हम उनसे जीतेगी और बढ़िया वो नंबर लाएगी। जो भी अच्छा काम करेंगे वो तो उनकी जीत होती है, क्योंकि ये कांग्रेस है। कांग्रेस क्या है कि वो हाथ दिखाते हैं। हमारे बीजेपी सरकार है, हमारे एक फूल है, क्योंकि फूल है क्या है कि हमारे ब्रह्मा विष्णु महेश का उनका लक्ष्मी मैया का उनका मेन उनका है, तो हमारी बीजेपी सरकार अवश्य बनेगी और बन के रहेगी।
हमारे साथ जुड़ी थी पूर्व जनपद सदस्य मेकुडी पटेलिया जी, जिन्होंने तमाम सारी शिवराज शिवराज सिंह चौहान जी की योजनाएं गिनाई, शिवराज सिंह चौहान जी की काफ़ी तारीफ की और पूरी बहुमत के साथ सरकार बनने का दावा किया है। अब चुनाव आ गए हैं, अब चुनाव बताएंगे कि पूरी बहुमत सरकार किसकी बनने जा रही है।